गौर फार्मिंग यूट्यूब परिवार में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। आज हम बात करने वाले हैं आर वी एस दो हज़ार एक डैश चार के बारे में। इस वैरायटी को आर वी एस चौदह के नाम से भी जाना जाता है। अगर इस प्लाट की बात करें तो इसकी सोइंग की गई थी पच्चीस जून को और वीडियो है पच्चीस सितंबर का। तो आप स्वयं अनुमान लगा सकते हैं कि इस वैरायटी को छियानवे दिन हो चुके हैं और ये छियानवे दिनों के बाद किस प्रकार से परफॉर्म कर रही है आप स्वयं देख सकते हैं। इस वैरायटी के इससे पहले भी हमने सभी स्टेज के वीडियोस बनाए थे। अगर आपने उन वीडियो को फुल वॉच अभी तक नहीं किया है तो आपको उन वीडियोस के लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, जहां से जाकर आप वीडियो को फुल वॉच कर सकते हैं। उसी के साथ में वीडियो के एंड में आपको वो एक बॉक्स मिलेगा जिस पे आप क्लिक करके वीडियो को फुल वॉच कर सकते हैं। आर वी एस चौदह के बारे में अगर डिटेल से बात की जाए तो ये वैरायटी राजमाता विजयराजे सिंधिया कृषि विश्वविद्यालय सीहोर द्वारा सन दो हज़ार चौदह में रिलीज़ की गई वैरायटी है। अगर इस वैरायटी की फलियों की बात की जाए तो इसमें लगभग पचहत्तर परसेंट फलियाँ आपको दो दाने की मिलती हैं, लेकिन अगर आपको बारिश लंबी मिलती है तो लंबी बारिश के चलते इसमें आपको अधिकतर फलियाँ तीन दाने की मिलेगी, लेकिन आपको इसमें दस परसेंट फलियां ऐसी भी मिलेगी जो कि एक दाने की रहती हैं। आर वी एस चौदह का सीड का साइज़ काफ़ी छोटा रहता है, जिसके चलते आप इसे सत्तर के जी प्रति हेक्टर के हिसाब से सोइंग में ले सकते हैं। अगर इस वैरायटी में ऑयल परसेंटेज की बात की जाए तो इसमें इक्कीस दशमलव पाँच परसेंट ऑयल परसेंटेज पाया जाता है। उसी के साथ में इसमें बयालीस परसेंट प्रोटीन की मात्रा पाई जाती है। अगर इस वैरायटी का प्लस पॉइंट की बात करें तो इस वैरायटी को आप मैकेनिकल हार्वेस्टर से आराम से काट सकते हैं। आर वी एस चौदह की फलियाँ बिल्कुल रोएदार होती हैं, जिसके चलते ये गडल विटल और सेमी लूपर्स के प्रति बिल्कुल सहनशील वैरायटी मानी जाती है। इस वैरायटी का सबसे बड़ा प्लस पॉइंट ये है कि इस वैरायटी में जहां जिस खेतों में जलभराव की समस्या रहती है ऐसे खेतों के लिए बिल्कुल उपयुक्त मानी जाती है। उसी के साथ में इस वैरायटी को मैकेनिकल हार्वेस्टर से आप आराम से काट सकते हैं, क्योंकि इस वैरायटी की अधिकतर फलियां ज़मीन से लगभग छः इंच ऊपर लगती हैं, इसलिए ये हार्वेस्टर से काटने के लिए बिल्कुल उपयुक्त मानी जाती है। उसी के साथ में इस वैरायटी का सबसे बड़ा प्लस पॉइंट ये है कि इसमें शटरिंग की समस्या बिल्कुल भी नहीं है, फलियों की चटकने की समस्या बिल्कुल भी नहीं है इस वैरायटी में, जिससे कि अगर आपको कुछ समस्या आ जाए, अगर आपकी फसल पक जाती है उसके बाद भी अगर आपको लेबर नहीं मिल पाते या फिर मैकेनिकल हार्वेस्टर नहीं मिल पाता है या फिर बारिश अधिक रहती है जिसके चलते कि आप फसल को नहीं काट सकते हैं, तो भी इस वैरायटी में कोई समस्या नहीं आती है। अगर अब बात की जाए कि हमारे प्लाट में हमने इस वैरायटी में क्या क्या नोटिस किया, देखिए जितने भी प्लस पॉइंट है हमने इससे पहले आप सभी को बता दिए हैं और इस वैरायटी के सभी स्टेज के वीडियोस हमारे चैनल पर ऑलरेडी अपलोडेड हैं। तो अगर आप उन वीडियो को देखना चाहते हैं तो आपको डिस्क्रिप्शन में सभी के लिंक मिल जाएंगे, जिससे आप स्वयं उन वीडियो को देखकर अनुमान लगा सकते हैं कि इस वैरायटी के क्या क्या प्लस पॉइंट है। अगर नेगेटिव पॉइंट की बात की जाए कि इस वैरायटी में क्या क्या कमियां हैं, तो इस वैरायटी में लगभग पच्चीस परसेंट स्टेम फ्लाई की समस्या रहती है।
उसी के साथ में इस वैरायटी में लगभग दस परसेंट इसमें जड़ सड़न की समस्या रहती है, क्योंकि इस वर्ष क्या हुआ है कि कंटिन्यू बारिश रही है, अधिक बारिश रही है, इसके चलते इस वैरायटी में जड़ सड़न की समस्या भी आई है। जैसे कि आपको वीडियो में दिख रहा है, इसमें जो जड़ सड़न की समस्या की वजह से और स्टेम फ्लाई की समस्या की वजह से फलियां बिल्कुल पक नहीं पाती हैं। ये दोनों ही बीमारियां किसानों को तब दिखाई देती हैं जबकि फलियों में दाना भराना स्टार्ट हो जाता है और ऐसी कंडीशन में किसानों के पास इसका कोई ट्रीटमेंट नहीं रहता है, जिसके चलते इसका सीधा प्रभाव किसानों की उपज पर पड़ता है। तो मेरे द्वारा जितने भी इसके प्लस पॉइंट है वो आपको बता दिए गए हैं और उसके जो नेगेटिव पॉइंट है वो भी बता दिए गए हैं। अगर आपको इसमें कोई और नेगेटिव पॉइंट दिखता है तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट ज़रूर कीजिएगा, जिससे कि जो किसान है जो नेक्स्ट ईयर इसकी सोइंग करना चाहते हैं उन्हें पहले से ही पता रहे कि इसमें कौन कौन सी बीमारियां आती हैं, क्योंकि प्लस पॉइंट तो सभी दिखाते हैं और नेगेटिव पॉइंट दिखाने का सबसे बड़ा फ़ायदा यह है कि किसान इसके नुकसान से सीधे सीधे बच जाते हैं। आज की वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको हमारा कंटेंट पसंद आता है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। बाकी एंड तक वीडियो वॉच करने के लिए धन्यवाद।